गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम कर रहे हैं 10th class से exercise 5.3। लास्ट वीडियो में हमारे 3 Question हो चुके हैं, तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं question no 4 से। यदि आपने अब तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ subscribe करें। Question no 4 स्टार्ट। यहाँ पे एस एन गिवन है। Question नंबर 4 में आपके पास सम गिवन है, सम आपके पास दे दिया। एस एन हम सम को लिखते हैं 636। एक ए पी यहाँ पे है 9 17 25 और पूछा गया है इसमें टर्म कितनी है, यानी आपने एन निकालना है। तो सबसे पहले ए, ए आपकी होती है फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म रहेगी 9। डी, डी होता है आपके पास A two minus A one, A two minus A one यानी सेवनटीन माइनस नाइन एट। जो गिवन है उसी के अकॉर्डिंग हम फार्मूला यूज करेंगे। एस एन, एस एन होता है N by two into two A plus N minus one into D. Value put करेंगे, एन हमें निकालना है, एन की जगह N upon two, two multiply A हमारे पास है 9 प्लस एन माइनस वन, डी हमारे पास है eight is equal to six hundred thirty six. Two यहाँ पे डिवाइड में है, दूसरी साइड जाएगा मल्टीप्लाई, एन इंटू नाइन टू जा eighteen plus eight N minus eight is equal to six hundred thirty six multiply में 2। यहाँ से आपके पास आएगा N into ten minus ten plus eight N is equal to six hundred thirty six multiply two, multiply करेंगे एन के साथ, ten N plus eight N square is equal to, multiply कर देते हैं, ये टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन टू थ्री जा सिक्स, वन सेवन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। यहाँ से आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुकी है eight N square plus ten N, इसको हम इस साइड लेके आएंगे minus seventy twelve hundred seventy two is equal to zero. Question को इजी करने के लिए आप 2 कॉमन आउट कर सकते हैं, तो four N square plus five N, two से करेंगे six hundred thirty six equal रहेगा 0। यहाँ से हम डिस्क्रिमिनेंट से फार्मूले से फैक्टर करते हैं इसके, ए हमारा रहेगा फोर, बी हमारा रहेगा फाइव, डी रहे सॉरी सी रहेगा six hundred thirty six. Discriminant निकालेंगे, minus b plus minus under the root b square minus four a c upon में टू ए। ये आपने लास्ट फोर्थ चैप्टर में फार्मूला भी आपने यूज़ किया है। Minus b minus five plus minus b square, b यानी फाइव का square minus four multiply a आपका पास फोर, सी आपके पास सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स। यहाँ पे हम अपॉन में two a, two multiply a आपका रहेगा four, b square minus four a c ये आपका प्लस हो जाएगा। यहाँ से आपने किया minus five plus minus under the root twenty five plus, इसके आप मल्टीप्लाई चेक कर लें एक बार, मल्टीप्लाई आएगी ten thousand one hundred seventy six, तो अपॉन में रहेगा टू फोर जा eight, minus five plus minus, इनको ऐड किया, ऐड करने के बाद आ जाएगा ten thousand two hundred one upon में एट। यहाँ से आपके पास आता है माइनस फाइव प्लस माइनस, इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे वन हंड्रेड वन अपॉन में एट। एक बार आप प्लस यूज़ करें, एक बार minus, minus five plus one hundred one upon में एट। यहाँ से आपके पास आएगा नाइन्टी सिक्स अपॉन में एट यानी ट्वेल्व। दूसरा पार्ट हम चेक करते हैं, minus five minus one hundred one upon में एट यानी माइनस वन हंड्रेड सिक्स अपॉन में एट, टू से कैंसिल आउट, टू फोर जा टू फाइव जा टू थ्री जा, यानी माइनस फिफ्टी थ्री अपॉन में फोर। नंबर ऑफ टर्म है, नेगेटिव नहीं हो सकती, फ्रैक्शन में भी नहीं हो सकती। तो यहाँ से हमारे पास जो एन की वैल्यू आई है, यहाँ पे आपके पास एन जो आया है वो रहेगा ट्वेल्व। ये आपका रफली काम है, आप दिखा सकते हैं। तो नंबर ऑफ टर्म जो पूछी गई है वो रहेंगी four. Next question, next question में हमारे पास फर्स्ट टर्म गिवन है, यानी ए गिवन है आपके पास फाइव, ए एन गिवन है आपके पास फोर्टी फाइव और एस एन गिवन है फोर हंड्रेड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एस एन का जो फार्मूला होता है वो होता है n by two into two a plus में n minus one into d. एक लास्ट वीडियो में भी मैंने ये आपको सोल्व करके बताया था। एन बाई टू इंटू, इसको आप लिख सकते हैं a plus a, two a बन गया आपका, plus n minus one into d. यहाँ से ये आप चेक करते हैं, ये आपका फार्मूला बनता है ए एन का, तो इसको आप ए एन लिख सकते हैं। तो यहाँ से n by two into ए प्लस में ए एन, ये आपका एस एन का नया फार्मूला बन गया। वैल्यू पुट कर दें, एन बाई टू, एन हमें निकालना है, एन अपॉन टू, ए हमारे पास फाइव, ए एन हमारे पास फोर्टी फाइव, एस एन आपके पास है फोर हंड्रेड। यहाँ से n by two multiply fifty is equal to four hundred, two से कैंसिल ट्वेंटी फाइव, एन की जो वैल्यू रहेगी four hundred upon twenty five, cancel out करेंगे, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव सिक्स, तो एन की वैल्यू आपकी आ चुकी है, एन की वैल्यू रहेगी सिक्सटीन। और यहाँ पे पूछा गया है डी की वैल्यू, डी की वैल्यू आप यहाँ पे रख सकते हैं। यहाँ से आपके पास ए एन गिवन है, यानी ए सिक्सटीन, ए सिक्सटीन को लिखेंगे ए प्लस फिफ्टीन डी, क्योंकि एन माइनस वन होता है, तो ए आपके पास five plus fifteen D is equal to forty five, plus five दूसरी साइड जाएगा माइनस, तो यहाँ से आपके पास फिफ्टीन डी जो रहेगा, फिफ्टीन डी रहेगा आपका forty five minus five forty, D रहेगा फोर्टी अपॉन में फिफ्टीन, फाइव से कैंसिल, फाइव थ्री जा फाइव एट जा, तो डी की वैल्यू भी आपके आ चुकी है एट अपॉन में थ्री। नेक्स्ट Question में हमारे पास ए गिवन है, फर्स्ट टर्म गिवन है, लास्ट टर्म गिवन है और कॉमन डिफरेंस आपके पास गिवन है। यहाँ पे हमें एन भी निकालना है और एस एन भी, एन भी हमें निकालना है और एस एन भी हमें निकालना है। तो जो गिवन है उसी का हम फार्मूला यूज करेंगे, ए एन, यहाँ से हमारे पास डी निकल के आए, डी और आज के आपके पास एन निकल के आएगा, A plus N minus one into D. तो यहाँ से हमारे पास ए है सेवनटीन प्लस एन हमें निकालना है माइनस वन, डी आपके पास nine is equal to three hundred fifty. यहाँ से आपके पास आएगा N minus one into nine is equal to three hundred fifty plus seventeen minus हो जाएगा, माइनस करेंगे यहाँ से ten minus seven three, four minus one three, three, यहाँ से आपके पास थ्री, यहाँ से आपके पास N minus one, nine divide में है, सॉरी मल्टीप्लाई में है, डिवाइड में आ जाएगा, तो एन माइनस वन की जो वैल्यू रहेगी नाइन से कैंसिल आउट करते हैं एक बार, ये सिक्सटी थ्री आपके सॉरी थर्टी सेवन पे, तो एन माइनस वन की वैल्यू रहेगी थर्टी सेवन, एन की वैल्यू रहेगी थर्टी सेवन प्लस वन यानी थर्टी एट। चलो आपकी एन की वैल्यू आ चुकी है। अब हमें निकालनी है एस एन, एस एन निकालेंगे यानी एस थर्टी एट हम निकालेंगे, N by two thirty eight upon में two, N by two into two A plus N आपका thirty eight, N minus one into D, D आपके पास नाइन।
यहाँ से किया आपने कैंसिल नाइनटीन, यहाँ से किया आपने थर्टी फोर प्लस यहाँ से आपने किया थर्टी सेवन मल्टीप्लाई नाइन, तो यहाँ से आपके पास थर्टी सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे nineteen into thirty four plus three hundred thirty three, ये आपके पास नाइनटीन मल्टीप्लाई ऐड कर दें three four seven three three six और थ्री मल्टीप्लाई करेंगे, ये आपकी मल्टीप्लाई कंप्लीट और आपका एस एन भी आ गया। नेक्स्ट Question देखते हैं। नेक्स्ट Question में बोला गया है Question नंबर सेवन, आपने एस ट्वेंटी टू निकालना है और यहाँ पे गिवन है डी सेवन, डी रहेगा seven, A twenty two, A twenty two रहेगा वन फोर्टी नाइन। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसको भी बहुत इजी मेथड से। एस एन का हमारे पास लास्ट वीडियो में हमें फार्मूला बनाया था, N by two into A plus A N हम यूज कर सकते हैं। इस, इस एपी में आपके पास ट्वेंटी टू टर्म है, यानी एन की नंबर एन यहाँ से देखेंगे, ए एन आपका हो चुका है, डी हमें ए निकाल लेंगे, तो एस ट्वेंटी टू हमें निकालना है, S twenty two, twenty two upon में टू, ए हमें निकालना है, प्लस ए एन आपके पास वन हंड्रेड फोर्टी नाइन। तो हमारे पास ए की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले हम एक बार ए, ए निकालेंगे ए एन के फार्मूले से, यहाँ से आपके पास ए निकल के आएगा। ए एन का हमारा फार्मूला होता है A plus N minus one into D. तो ए एन, ए हमारे पास है नहीं, एन हमारे पास twenty two minus one, D हमारे पास seven is equal to one hundred forty nine. यहाँ से किया A plus twenty one multiply seven is equal to one forty nine, A plus one forty seven is equal to one hundred forty nine. A की वैल्यू इसको दूसरी साइड भेजेंगे, one forty nine minus one forty seven is equal to, A की वैल्यू आपकी आ चुकी है, वैल्यू पुट कर दें, टू से ये कैंसिल किया eleven, eleven into A, A आपका टू प्लस वन फोर्टी नाइन, यहाँ से आपने किया इलेवन मल्टीप्लाई वन हंड्रेड फिफ्टी वन, यहाँ से आप इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई आ जाएगी one thousand six hundred sixty one. ये आपका एस एन भी आ चुका है और ये आपका ए एन भी आ चुका है। नेक्स्ट Question देखते हैं। नेक्स्ट Question में ए टू गिवन है, ए थ्री गिवन है, तो ए टू और ए थ्री से हम पहले ए और डी निकाल लेंगे। तो सबसे पहले ए थ्री, ए थ्री को लिखेंगे ए प्लस में two D is equal to eighteen, A two को लिखेंगे ए प्लस में D is equal to fourteen. यहाँ से माइनस करेंगे, minus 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 cancel, D आपका रहेगा फोर।
डी की वैल्यू आज की है, ए की निकालेंगे तो ए प्लस डी की जगह रखेंगे four is equal to fourteen, A की वैल्यू रहेगी टेन। ए भी हमारे पास आज क्या है, डी भी आज क्या है, एन भी है। एस फिफ्टी वन हम निकालेंगे, फिफ्टी वन अपॉन में two, N by two, two A two multiply A हमारे पास ten plus N minus one into D है हमारे पास फोर। यहाँ से चेक किया fifty one upon two, twenty plus two hundred, इसमें से वन माइनस करेंगे फिफ्टी मल्टीप्लाई फोर, तो ये आपके पास fifty one upon two multiply two hundred twenty, two से कैंसिल किया वन हंड्रेड टेन, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव और वन सिक्स, फिफ्टी फाइव और वन फिफ्टी सिक्स। इसी के साथ आपका ये Question भी कंप्लीट। नेक्स्ट Question देखते हैं। नेक्स्ट Question में हमारे पास सेवन टर्म्स का सम गिवन है, सेवनटीन का गिवन है, एस एन का हमें निकालना है। तो सबसे पहले एस सेवन से हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ से एस सेवन जो गिवन है तो एन यहाँ पे सेवन रहेगा, seven by two N by two into two A plus में N minus one into D आपका रहेगा फोर्टी नाइन। तो यहाँ से सेवन बाई टू को दूसरी साइड भेजेंगे, यहाँ बचेगा आपके पास two A seven minus one six D is equal to forty nine multiply two by seven, seven से सेवन पे ये कैंसिल, यहाँ आपके पास आएगा two A plus six D is equal to fourteen. Second हमारे पास सेवनटीन टर्म का गिवन है एस सेवनटीन, तो सेवनटीन अपॉन में two N by two into two A plus N minus one into D is equal to two hundred eighty nine. तो यहाँ से आपके पास आएगा टू ए प्लस में sixteen D is equal to two hundred eighty nine multiply two by seventeen, seventeen पे कैंसिल, यानी two A plus sixteen D की जो वैल्यू रहेगी वो रहेगी थर्टी फोर। ये इक्वेशन नंबर सेकंड और ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब यहाँ से हम ए और डी की वैल्यू निकालेंगे। तो यहाँ से आपके पास है टू ए प्लस में sixteen D is equal to thirty four, subtract करेंगे minus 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 cancel, minus ten D minus में आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी, माइनस से माइनस कैंसिल, डी की वैल्यू रहेगी ट्वेंटी अपॉन में टेन।
यानी टू। डी की वैल्यू आपके पास आ चुकी है, ए की वैल्यू निकालेंगे। डी की वैल्यू यहाँ पे रख दें, टू ए प्लस में sixteen multiply two is equal to thirty four, two A is equal to thirty four minus thirty two, क्योंकि सिक्सटीन मल्टीप्लाई टू दूसरी साइड जाएगा माइनस, यहाँ से आपके पास आएगा टू, ए की वैल्यू टू डिवाइड में टू बाई टू यानी वन। ए की वैल्यू आज के डी की हमें निकालना है S N, N by two into two A plus में N minus one into D. A और डी की वैल्यू पुट कर दें यहाँ पे, एन की जगह एन अपॉन में टू, टू मल्टीप्लाई ए हमारे पास one plus N minus one, D हमारे पास है टू। सोल्व करेंगे, N by two into two plus two N minus two, ये टू से टू कैंसिल, एक प्लस एक माइनस, तो यहाँ से आपके पास आएगा N by two into two N, two से टू कैंसिल यानी एन स्क्वेयर। तो एस एन टर्म्स का जो सम होगा वो रहेगा एन स्क्वेयर। नेक्स्ट Question देखते हैं। यहाँ से हम पहले एक बार एपी बनाएंगे, तो एन हमें पुट किया वन, तो ए वन बन जाएगा। तो ए वन क्या बनेगा, थ्री प्लस में four multiply one, three plus four यानी सेवन। फिर पुट किया एन टू यानी ए टू, यहाँ से बनेगा three plus four multiply two, four three four two जा एट इलेवन। एन थ्री पुट किया, थ्री पुट करेंगे ए थ्री बनेगा, थ्री प्लस में फोर मल्टीप्लाई थ्री यानी थ्री प्लस ट्वेल्व, यहाँ से आपके पास फिफ्टीन। तो ये आपकी एक एपी बन गई, ये आपकी एक एपी बन गई। ए यहाँ से रहेगा सेवन, डी यहाँ से रहेगा इलेवन माइनस सेवन यानी फोर, एन यहाँ पे फिफ्टीन, एस फिफ्टीन हमें निकालेंगे। N by two into two A, two multiply A plus N minus one into D, D हमारे पास है फोर, तो फिफ्टीन अपॉन में टू, सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस फोर्टीन मल्टीप्लाई फोर, यहाँ से हमें सोल्व किया fifteen upon two, fourteen plus fifty six यानी फिफ्टीन अपॉन में टू मल्टीप्लाई सेवेंटी, टू से कैंसिल आउट थर्टी फाइव, मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई आपके पास आएगी फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। ये भी आपका Question कंप्लीट। सेकंड पार्ट फिर एक और देखते हैं। ए एन हमारे पास गिवन है नाइन माइनस फाइव एन। सबसे पहले हम यहाँ पे एपी बनाएंगे। एपी के लिए एन इक्वल पुट किया वन, एन को हम यदि वन इक्वल पुट करते हैं तो हमारे पास बनेगा ए वन, और ए वन हमारे पास nine minus five multiply one यानी फोर। ए टू निकालते हैं, ए टू के लिए टू पुट करेंगे, N nine minus five multiply two यानी नाइन माइनस टेन करेंगे minus one. N equal three यानी ए थ्री हम पुट करेंगे, nine minus five multiply three, यहाँ से आपने पुट किया नाइन माइनस फिफ्टीन यानी माइनस सिक्स, यहाँ से आपके पास ए आ चुका है फोर, डी आ चुका है माइनस वन माइनस फोर यानी माइनस फाइव, एन आपका गिवन है। एस फिफ्टीन का हम फार्मूला यूज करेंगे, एस फिफ्टीन हमारे पास रहेगा N by two fifteen upon two, two A two multiply four, N minus one fifteen minus one, D आपका माइनस फाइव। सॉल्व करेंगे फिफ्टीन अपॉन में टू, फोर टू जा एट, यहाँ से आपके पास फोर्टीन मल्टीप्लाई माइनस फाइव, ये आपके पास आ जाएगा फिफ्टीन अपॉन में टू, एट माइनस सेवेंटी, यहाँ से आपके पास fifteen upon two multiply minus sixty two, two से कैंसिल आउट माइनस थर्टी वन, यानी fifteen multiply minus thirty one, multiply करेंगे फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, वन फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, वन फोर्टी सिक्स, साथ में रहेगा माइनस। इसी के साथ आपके ये टेन क्वेश्चन कंप्लीट हुए। नेक्स्ट वीडियो में हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.